So hello everyone, hello दोस्तों, सबसे पहले तो thank you very much दोस्तों आप सभी का सारे founders का special thank you, on passive का and special very very special thank you Mr. Ash Mufaraj जिनों ने जो है एक ऐसा concept बनाया और जिसमें जो है बहुत सारे लोग आए और उसमें से मैं भी एक हूँ 13 लाग founder में थे और आज मैं बड़ा proud feel करता हूँ कि आज की date में जो है मेरे चैनल पर आज करीबन 6 million view मतलब कर चुके हैं ये मेरे लिए बड़ा proud का विशा है दोस्तों इसलिए मैं आपके साथ में ये जो है शेयर किया वीडियो और साथी साथ करीबन 47.3k के something जो मेरे इसके अंदर subscriber हुए तो उन सबका thank you very much और Mr. Ash Mufaraj का special thank you इसलिए कि उन्हो November 2020 में जब मैं on passive में आया था तो उसके पहले मैं already YouTuber था और मैंने कुछ channel बनाये थे 2012 से मैं काम करते आ रहा था लेकिन जब मैंने देखा कि 2020 में मेरे नजर में एक चीज आई वो थी on passive July के something लेकिन मैंने जब आचानक से चला गया मुझे पता नहीं ये क्या होगा IT company से related और इसमें क्या है मैंने एक वीडियो देखा और वो इतना जबर्दस लगा और सबसे अच्छा है लगा कि एक ऐसी company एक IT company है और यह टोटल artificial intelligence based company है तो सोचा क्यों ना इसके अंदर जो है मैं भी जाओं और मैंने start किया November 2020 में लगबग 10 या 11 November को अपना पहला इसमें अपने चैनल पर वीडियो अप्लोड किया जो कि अल्रेडी पहले से चल रहा था एक कुछ gaming channel टाइप था लेकिन उस पर इतना work नहीं कर रहा था जब मैंने शुरुआत करी इसकी और एक महीने में ही जो है मेरे चैनल पर बहुत अच्छे views हो और सब कुछ होने लगा और यह बहुत तो है वीडियो अप्लोड करके बनाना है और जस्ट शेरिंग करना है लोग देखेंगे लाइक करेंगे सब्जेक्ट बढ़ा अच्छा है ठीक है सब्जेक्ट बहुत अच्छा है है एस्टेग ऑनपैसिव आप करेंगे और आपको सोचेंगे आप व्यू आ जाएंगे दोस बड़ा अच्छीमेंट है मेरे लिए हलाकि अगर आप एक यूट्यूबर हो और आपके अगर चैनल पे जो है करीबर वन है ना हाप यहर में अगर छे लाक बोल सकते हैं आपकी जिगा साहट लाक प्लस व्यू होते हैं तो बहुत बड़ी बात नहीं होती है मेरे हिसाब से लेकिन फिर भी जो है आप जिस सब्जेक्ट को लेकर चल रहे हैं उसे बहुत बड़ी बात भी होती है तो दोस्तों वही है बहुत सारे जो यूटूब पर लोग आ रहे हैं सोच रहे हैं कि हम भी यह कर लें आसान सफर नहीं होता है दूसरी बात क्या है कि सबसे important चीज लेकिन अंदर कुछ भी होता है और अट्रेक्टिव थम्नेल तो बनाए लेकिन आपका जो सब्जेक्ट था क्या आपने उससे रिलेटिट वह चीज़ वहां पर बात बोली है यह बहुत ज्यादा इंप्वर्टेंट है कई लोग जैसे यह ऑन्पैसिव से रिलेटिट जो थम् YouTube करके और बहुत जो है पैसा बना लूगा यहां तो आपके बहुत बड़ी गलत फहिमी है सही चीज़े डालिए सब कुछ सही कीजिए और बिल्कुल अट्रेक्टिव थमनेल हो लेकिन वो जुटे थमनेल नहीं हो और दूसरी बात यहां पर यह आपका presentation बहुत important है जब भी आप कोई काम करते हैं तो आपका presentation बहुत माइने रखता है आप से सब कोई कुछ भी चुड़ा सकता है लेकिन आपका presentation कभी भी आपसे कोई चुड़ा नहीं सकता है तो अपने presentation को भी आप सही रखी है और सही चीज़ है जो real information से वही आप दीजे तो आप आपको जो है एक सही लोग जो पहचानेंगे या जानेंगे और special अगर हम on passive की बात करेंगे उन subject की तरह नहीं है जो दूसरे हैं ये on passive में जो है बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो की दूसरी चीजों से हमको अलग बनाती हैं और especially अगर आप founder है on passive के और अगर channel बनाते हैं तो बहुत सारी बातों का ध्यान रखना पड़ेगा सही चीजें आपको जो है शेयर करने पड़ेंगे और सही authentic जो चीजें वो ही आप दिखाएं नहीं तो कुछ भी आपके लिए ही नुकसान होगा ना आपके पास न व्यू आएंगे ना लोग आपको देखना पसंद करेंगे तो सही चीजें जारी है और सही जानकरी दीजें हमेशा लोगों को ताकि लोग आपकी तरफ अट्रेक्ट हो और लोग आपको देखना पसंद करें दोस्तों तो ये सफर आसान नहीं है लेकिन मुश्किल भी नहीं है अगर आप करेंगे दिल से इस चीज़ को राइट तो की थैंक यू वेरी मुच पाउंडर्स थैंक यू री मुच मिस्टर आश मुफारे और थैंक यू अन पैसिव